हेलो दोस्तों तो आज हम बनाएँगे बहुत ही Testy Chatpati Sabji. ये सब्ज़ी बहुत ही अलग है, लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी बनता है। तो चलिए देर ना करते हुए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ एक कप चना दाल का बड़ी लिया है। ये बड़ी अक्सर गाँव में बनाया जाता है इसे सब्ज़ी बनाने के लिए, लेकिन अब ये मार्केट में भी मिल जाता है आसानी से। तो चलिए आज हम इसकी सब्ज़ी बनाते हैं। तो मैं इसके साथ आलू भी मिक्स करूँगी। तो मैंने यहाँ बॉयल आलू को इस तरीके से पीसेस में कट कर लिया है। तो चलिए गैस की तरफ चलती हैं। तो मैं ये सब्ज़ी कुकर में बनाने जा रही हूँ। तो कुकर में हम डालेंगे दो से तीन बड़ा चम्मच सरसों का तेल। तो जब भी आप इस तरीके की बड़ी की सब्ज़ी बनाएं तो सरसों के तेल में ही बनाइएगा। तो वड़ी को हम इस तरीके से इसमें डाल देते हैं। तेल जब गर्म हो जाएगा तो, तो वड़ी को हमें डेढ़ से दो मिनट के लिए थोड़ा लाल करके हमें इसे भून लेना है। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है सब्ज़ी का। तो जब भी आप बड़ी का सब्ज़ी बनाएं तो आजकल तो बहुत ही तरीके का बड़ी मिलने लगा है। चने दाल का, उड़द दाल का, मसाले वाली बड़ी, बहुत तरीके का बड़ी आपको मार्केट में मिल जाएगा। तो देखिए बड़ी हमारा अच्छे से लाल हो गया है, तो इसे हम निकाल लेते हैं। तो हमें इतना ही लाल करना है, इससे ज़्यादा लाल नहीं करना है। तो निकाल लेंगे और इसी बचे हुए तेल में हम एक से डेढ़ चम्मच और तेल डाल देंगे। और तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा इसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा, सूखी लाल मिर्च हम डाल देंगे एक दो, एक तेज पत्ता डाल देंगे। सारी चीज़ों को लाल हो जाने देंगे। तो ये सब्ज़ी हम बिल्कुल गांव स्टाइल में बनाएंगे, जैसे गांव के लोग ये सब्ज़ी बनाते हैं तो बिल्कुल उसी तरीके से हम बनाएंगे। तो सारी चीज़ें जैसी लाल हो जाएगी इसमें हम डालेंगे दो बड़ी साइज़ का पतला पतला कटा हुआ प्याज। तो प्याज को हमें डेढ़ से दो मिनट के लिए भून लेना है ताकि प्याज थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। तो गैस का फ्लेम हाई करके आप भून सकते हैं। और साथ ही में हम इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच नमक। मिक्स कर लेंगे, चला लेंगे इसे हम। अगर आपने कभी चने दाल का वड़ी या फिर उड़द दाल की वड़ी की सब्ज़ी खाई है, अगर आपको अच्छा नहीं लगता है तो एक बार मेरे तरीके से ये सब्ज़ी बनाइएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो प्याज को भूनते हुए दो मिनट हो चुका है। अब इसमें हम डाल देंगे आलू और आलू के साथ ही हम प्याज को भूनेंगे दो से तीन मिनट के लिए। तो अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, चला लेते हैं। गैस का फ्लेम आप बिल्कुल हाई करके आप इसे भून सकते हैं और चलाते रहिएगा, नहीं तो प्याज हमारा नीचे से जल जाएगा। और आलू जब भी आप ऐड करें आप उसमें वन फोर्थ नमक ज़रूर ऐड कीजिएगा ताकि हमारा आलू बेस्वाद ना लगे खाने में। तो मिक्स करने के बाद बस दो मिनट के लिए, तीन मिनट के लिए इसे हम प्याज को और आलू को भून लेंगे। और जैसे ही दो तीन मिनट हो जाएगा तब इसमें हम डाल देते हैं एक बड़ा चम्मच हम डालेंगे लहसुन का पेस्ट और एक बड़ा चम्मच हम डाल देंगे अदरक का पेस्ट। और इसे भी हमें आलू और प्याज के साथ एक मिनट के लिए भून लेना है। तो चला लेंगे इसे हम।
ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है, बहुत ही चटपटी बनती है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एक मिनट भूनते हुए हो गया है, लहसुन अदरक भी भुन गया है। तो अब इसमें हम कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो चलिए अब हम मसाले ऐड कर लेते हैं। तो एक छोटा चम्मच इसमें हम डाल देंगे हल्दी का पाउडर, एक से दो चम्मच इसमें हम डाल देंगे लाल मिर्च का पाउडर। तो मिर्च आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे, एक छोटा चम्मच डाल देंगे काली मिर्च का पाउडर, एक छोटा चम्मच इसमें हम डाल देते हैं गरम मसाला पाउडर। तो सारा मसाला डाल देने के बाद इसमें हम डालेंगे आधा कप पानी, ताकि मसाला हमारा अच्छे से लाल हो सके, मसाला हमारा जले ना। तो बस इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसे हमें मसाले को दो से तीन मिनट के लिए भून लेना है, और ताकि मसाले का जो कच्चापन है वो निकल जाए, मसाला हमारा लाल हो जाए। तो डेढ़ मिनट जैसी हो जाएगा। आप इसमें बारीक कटा हुआ टमाटर ऐड कर लीजिएगा और बस डेढ़ से दो मिनट के लिए इसे हम और भून लेंगे। और जैसे ही एक डेढ़ से दो मिनट हो जाएगा भूनते हुए, तो अब इसमें हम ऐड करेंगे वो भुना हुआ चने दाल का बड़ी। तो बड़ी डाल देने के बाद मसाले के साथ हम इसे डेढ़ से दो मिनट के लिए भूनेंगे, ताकि जो मसाले का जो भी फ्लेवर है वो बड़ी में अच्छे से उतर जाए। तो डेढ़ से दो मिनट के लिए आप इसे भून लीजिएगा। और देखिए दो मिनट हो चुका है भूनते हुए, तो अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ कुल मिलाकर डेढ़ गिलास पानी ऐड किया है, क्योंकि चने दाल का वड़ी है तो पानी ज़्यादा अब्सॉर्ब करता है। तो मैंने यहाँ डेढ़ गिलास पानी डाला है बड़ा गिलास से। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और नमक इसमें हम आधा छोटा चम्मच और ऐड कर देंगे। तो नमक हमने पहले भी डाला था, तो आप उसी हिसाब से नमक ऐड कीजिएगा। और मिक्स करने के बाद इसमें हम डाल देते हैं बारीक कटा हुआ हरा धनिया पत्ता। अगर आपके पास हरा धनिया पत्ता है तो डालिएगा, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। बस अब हम कुकर का ढक्कन बंद करके इसे हाई फ्लेम पे तीन सीटी आने तक इसे हम लगने देते हैं। और देखिए तीसरी सीटी लग गई है, तो बस गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और कुकर को ठंडा हो जाने देंगे। कुकर हमारा ठंडा हो गया है, तो चलिए चेक कर लेते हैं। और ये लीजिए आलू और वड़ी की सब्ज़ी बनकर तैयार हो गया है। बहुत ही टेस्टी अच्छी खुशबू आ रही है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है फ्रेंड्स। तो देखिए मैं आपको उठा कर दिखा रही हूँ कि ये बड़ी कितनी अच्छे से फूल गया है, बिल्कुल साइज़ में डबल हो गया है। तो चलिए अब इसे हम सर्व भी कर लेते हैं। और ये लीजिए चने दाल की बड़ी और आलू की सब्ज़ी बनकर तैयार हो गया है। बहुत ही टेस्टी ये सब्ज़ी लगती है खाने में। गाँव के लोग अक्सर इसे बरसात के दिनों में बनाते हैं, ताकि जब बरसात होता है तो कोई बाहर जाना पसंद नहीं करता है, तो इसे गाँव के लोग बरसात के दिनों में अक्सर बनाते हैं। बहुत ही टेस्टी और चाव से इसे खाते हैं। तो आप इसे चावल के साथ खा सकते हैं, रोटी के साथ खा सकते हैं, आपको बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो मैंने इसे चावल के साथ सर्व किया है, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। देखिए बहुत ही अच्छी रेसिपी है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए ये बड़ी कितनी अच्छे से फूल गई है, बिल्कुल साइज़ में डबल हो गया है।
तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। Thank you.